Zom hundred episode number ten में आप सभी का स्वागत है। एपिसोड के शुरुआत में ही हमें आकिरा का विलेज को दिखाया जाता है, जहां पे एक सेवियर लड़की आकिरा का हेयर को स्टाइल कर रही थी। बेसिकली उसमें ड्रेडलॉक्स बना रही थी और फाइनली आकिरा के हेयर में ड्रेडलॉक्स बन जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और इसी के साथ उसका और एक बकेट लिस्ट भी स्ट्राइक ऑफ हो जाता है। और उसके बाद वो लड़की शेयर करती है कि कैसे ये जो पूरा पैंडेमिक है ज़ॉम्बीज़ का, ये होने से पहले वो सिटी में दस साल सैलून में काम कर रही है। और तभी जो दूसरा लड़की थी वो बताती है कि वो टोक्यो में एक टीचर थी और तभी जो तीसरी सेवियर गर्ल थी वो बताती है कि वो एक फिल्म में मेकअप आर्टिस्ट थी। और ये सुनते ही जो वहाँ पर आखिरा था वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और कहते हैं कि तो तुमने किस मूवी में काम किया है। और फिर वो लड़की बताती है कि वो एक ज़ॉम्बी मूवी में काम किया है, जो सुनकर आखिरा और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है क्योंकि उसने वो मूवी देख रखा है। और वो लड़की बताती है कि वो इस मूवी के सीक्वल में ही काम कर रही थी, लेकिन वही एग्जैक्ट मोमेंट था जहाँ पे ये जो पूरा ज़ॉम्बी का एपोक्लिप्स था वो आउटब्रेक होता है। उसके आंखों के सामने ह्यूमंस ज़ॉम्बी में बदल जाते हैं और वो ये सब याद करके बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है और एकदम रोने लगती है। लेकिन ये देख के जो लड़की टीचर थी वो उसको कंफर्ट करती है और बताती है कि देखो जो हो गया सो हो गया, अभी हम और कुछ नहीं कर सकते और वैसे भी हमें तो थैंकफुल होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे जो विलेजर्स है उन्होंने हमें इतना ओपन आर्म्स के साथ welcome किया है और मैं तो इसी विलेज में रहना पसंद करूंगी। और ये सब सुनने के बाद वो लड़की भी काफ़ी ज़्यादा चीयर्ड अप होती है। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें शिजुका को दिखाया जाता है जो कि ट्रेडिशनली खाना पका रही थी ताकि वो एक लेडी को हेल्प कर पाए। और वो जो लेडी थी वो कहती कि तुम्हें शायद ये आदत नहीं होगा, लेकिन सच बताऊं तो ऐसे ट्रेडिशनली खाना बनाने से खाना का टेस्ट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। और इवन जो वहाँ पे शिजुका थी वो भी इस चीज़ के साथ एग्री करती है। लेकिन तभी वहाँ पे एकदम से क्रीपी बुढ़ा आता है और एकदम से शिजुका को जकड़ लेता है और कहता है कि आकेमी। और ये सुनते ही शिजुका बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड फील करने लगती है, वो एकदम ट्रॉमेटाइज हो जाती है। लेकिन तभी वो जो आंटी थी वो एकदम से उस बुढ़े को पकड़ के बाहर फेंक देती है और कहती है कि तुम ऐसा चिंता मत करो, ये जो बुढ़ा है इसका वाइफ जब से गुजर गई है ये ऐसा ही हो चुका है, हमेशा हर चीज़ में अपने वाइफ को ही ढूंढ लेता है। और फिर शिजुका अपने कुकिंग के साथ कंटिन्यू करती है। लेकिन तभी और एक विलेजर आता है जिसके हाथ में बहुत ज़्यादा चोट लगा था और वो आके ही उस लेडी से कुछ बांधने के लिए मांग रहा था। और जैसी वो लेडी उसको कुछ देने वाला था तभी शिजुका खड़ी होती है और कहती है कि कुछ भी हो जाए लेकिन जो तुम बांधने वाले हो वो ज़्यादा टाइटली मत बांधना क्योंकि उस हिसाब से टिश्यू डैमेज हो सकता है। और फिर वो अलग अलग प्रिकॉशंस बताने लगती है और ये सब सुन के वो लेडी बहुत ज़्यादा इंप्रेस होती है और कहती है कि क्या तुम एक डॉक्टर हो। लेकिन तभी शिजुका बताती है कि नहीं नहीं मैं डॉक्टर नहीं बल्कि मेरे को बस ऐसी मेडिसिन में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है। और ये डॉक्टर वर्ड बाकी गांव वालों को भी सुनाई दे देता है। और अगली मोमेंट वहाँ पे हर एक गांव वाले अपने अपने प्रॉब्लम्स लेके पहुंच जाता है और उनके बीच में वो क्रीपी बूढ़ा फिर से अंदर घुस जाता है। और उसी के साथ सीन शिफ्ट होता है और हमें केंचो को दिखाया जाता है। जो केंचो था वो और एक फार्मर के साथ था और वो एक नेचुरल मैन्योर पिट के सामने खड़ा था। और नेचुरल मैन्योर और कुछ नहीं बल्कि इंसान या फिर किसी जानवर का टट्टी होता है।
और ये देख के केंचो बहुत ज़्यादा डिस्गस्ट फील करता है, लेकिन तभी वो फार्मर बताते हैं कि तुम जितना मत करो, ये चीज़ बिल्कुल नेचुरल है और हमें इसे इसीलिए अपना फार्म में डालना पड़ता है ताकि जो सॉइल का मिनरल है वो बरकरार रखे और जो फसल है वो एकदम अच्छी तरीके से फले, क्योंकि बारिश की वजह से सॉइल का जो मिनरल है वो एकदम वॉश आउट हो जाता है। और ये सब सुनकर केंचो को फिर भी थोड़ा रिलीफ फील होता है, लेकिन तभी वो पीछे एक बच्ची को देखती है उसके डॉग के साथ और पूछता है कि ये बच्ची कौन है। और फिर वो फार्मर बताता है कि ये भी एक सेवियर गर्ल है जो कि सिटी से आई है और अनफॉर्चुनेटली इसका जो पेरेंट्स है वो सिटी में ही मारा गया है और जब से वो इस विलेज में आई है तब से वो एक बार भी स्माइल नहीं किया है। और अगले ही सीन में केंचो चला जाता है उस लड़की के सामने और कहता है कि हे ब्यूटीफुल लेडी, मैं एक कॉमेडियन हूँ और साथ ही साथ मैं अपना जगलिंग भी प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और ये सुनते ही वो लड़की काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड फील करती है और कहती है कि ठीक है, लेकिन तुम डरो मत से जगलिंग प्रैक्टिस क्यों कर रहे हो। और ये सुनते केंचो एक अजीब सा रीजन देता है और कहता है कि मैं तो फ्यूचर में इसको बिना कोई कपड़ों के भी परफॉर्म करने का सोच रहा हूँ, बट चिंता मत करो, मैं इतना फास्ट जगलिंग करूंगा कि जो मेरा प्राइवेट एरिया है वो इस जगलिंग की वजह से ही ढक जाएगा। और फिर वो उल्टा सीधा बकने लगता है, जो सब सुनने के बाद वो लड़की फाइनली हंस देती है। और तभी केंचो उसको एक डरोमा देता है और कहता है कि तो फाइनली तुम हंस दिए, मेरा नाम केंचो है, तुम्हारा नाम क्या है। और ये सुनते वो लड़की कहती है कि मेरा नाम है अंजू। और ये सुनते वो कहते हैं कि ठीक है, लेकिन मैं तुम्हें एंजी कह के बुलाऊंगा। और फिर उन दोनों के बीच में काफ़ी अच्छा दोस्ती हो जाता है। और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें बीट्रिक्स को दिखाया जाता है जो कि एक लेडी के साथ विलेज का जो हाइड्रो पावर प्लांट था उसको देखने के लिए आती है। और फिर वो लेडी बीट्रिक्स को एक इलेक्ट्रीफाइड फेंस दिखाती है जो कि इसी हाइड्रो पावर प्लांट की मदद से चार्ज था, लेकिन इसका जो वोल्टेज था वो काफ़ी ज़्यादा कम था, तो अगर गलती से कोई टच भी कर देता है तो उसको छोटा मोटा ही शॉक लगता। और ये बेसिकली जो ज़ॉम्बीज है उनको जो विलेज है उससे दूर रखने के लिए बनाया गया था, लेकिन इसके साथ एक अर्थिंग भी किया गया था ताकि अगर गलती से भी इसका वोल्टेज ज़्यादा हो जाता है तो अर्थिंग की मदद से ये जो पूरा सर्किट है वो कट हो जाएगा और सब कोई सेफ रहेंगे। और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें फिर से आकिरा और बाकी के लड़कियों को दिखाया जाता है, जहां पे वो लड़की बता दी कि कैसे वो इस विलेज में आने के बाद से बहुत ज़्यादा खुश है और ये चीज़ आकिरा को भी बहुत अच्छा लगता है। और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि आकिरा शाम को काम करता है अपने फार्म में और तभी वहां पे केंचो भी आता है। दोनों एकदम मस्ती से चिल कर रहे थे, लेकिन तभी केंचो का नजर जाता है उसी बंदे के तरफ और वो एकदम चिल्लाता है और कहता है कि हे हिगुराशी, तुम अभी भी जिंदा हो, बहुत टाइम हो गया हम लोग नहीं मिले। लेकिन वो बंदा एकदम से केंचो की तरफ देखता है और एक बहुत ही गंदा सा फेस बना के फिर से वापस जाने लगता है। और ये देख के केंचो बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है और उसी तरफ आखिर कहता है कि हिगुराशी तुम इसे जानते हो? और तभी केंचो कहता है कि ऑब्वियसली तुम भूल गए क्या, ये बंदा हमारे साथ ही यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, लेकिन छः महीने आने के बाद पता नहीं ये कहाँ गायब सा हो गया। और उसी तरफ हमें हिगुराशी को दिखाया जाता है जो कि कॉलेज का बातों को याद करता है और कहता है कि ये अनोइंग लोग मुझे फिर से मिल गए यहाँ पे। लेकिन फिर वो एकदम से एक डेविलिश स्माइल देता है और कहता है कि लेकिन चलो ये चीज़ परफेक्ट है। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे आकिरा अपने पापा के पास जाके बैठता है और कहता है कि क्या हम एक साथ ड्रिंक पी सकते हैं। और उसके पापा कहते हैं कि ठीक है ठीक है, मंगवाओ मंगवाओ।
और फिर जो वहाँ पे आखिरा था वो अपने पापा के पास बैठ तो जाता है, लेकिन वो नोटिस करता है कि उसका पापा पहले के मुकाबले अभी काफ़ी ज़्यादा ओल्ड और वीक हो चुके हैं। लेकिन तभी आखिरा कहता है कि पापा एक बात बताऊं कि सिटी के मुकाबले विलेज में रहना भी काफ़ी ज़्यादा सही है और वैसे भी अगर मैं यहाँ पे रहता हूँ तो मैं आपका और मम्मी का हेल्प कर सकता हूँ। लेकिन तभी आखिरा का पापा कहता है कि तुम्हारे जैसा नौजवान अगर इस विलेज में रहा तो उसका एक कोई पॉइंट ही नहीं बनता। और ये सुनते ही आखिरा कहता है कि लेकिन ऐसा क्यों? और तभी उसका फादर कहता है कि अभी तुम्हारा उम्र है सपने देखने का, जितना बड़ा सपना देख सकते हो उतना बड़ा सपना देखो। और फिर आखिरा पूछता है कि अच्छा पापा आप जब छोटे थे आपका क्या सपना था? और फिर उसका पापा आसमान की तरफ देखता है और कहता है कि क्या तुमने कभी इमेजिन किया है कि ये जो पूरा वर्ल्ड है ये स्पेस से कैसा लगता होगा? अपेरेंटली मैंने सुना है कि जो लोग भी स्पेस में जाते हैं उनको ये वर्ल्ड ऊपर से बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग लगता है, वो लोग शॉक्ड हो जाते हैं क्योंकि ये वास्ट प्लैनेट स्पेस से बहुत ही ज़्यादा टाइनी लगता है। और फिर वो बताते कि कैसे उनका बचपन का सपना था एक एस्ट्रोनॉट बनने का, लेकिन फिर वो अपने ऊपर ही हंसते और कहते कि लेकिन मेरे जैसा गधा बंदा कैसे ही एस्ट्रोनॉट बन पाता। लेकिन फिर वो आखिर को एक सलाह देते हैं कि बेटा तुम जितना बड़ा सपना देख सकते हो उतना बड़ा सपना देखो और उसको पाने के लिए अपना जान लगा दो। और ऐसे ही आखिर अपने पापा के साथ काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करता है और अपना बकेट लिस्ट का एक पॉइंट भी टिक ऑफ कर देता है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है रात के अंधेरे में ही जो की रूम था वहाँ से कुछ की कोई बंदा उठा लेता है और फिर हमें हाइड्रो पावर प्लांट दिखाया जाता है जहाँ पे एक लड़की जो कि हिगुराशी की ही गैंग की थी वो पूरी तरीके से फेंस का वोल्टेज को हाई कर देती है और जो अर्थिंग था उसको भी डैमेज कर देती है। और फिर हमें टनल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे हिगुराशी अपने पूरे गैंग के साथ पहुंचता है और वहाँ पे जो जेसीबी था जिसकी मदद से वो पूरा टनल को जाम करके रखा गया था उसको ऑन करता है और वहाँ पे जितने भी ज़ॉम्बीज़ थे उन सबको रिलीज कर देता है ताकि वो भी अपना बकेट लिस्ट को पूरा कर सके, जो कि था इस पूरे सोसाइटी को ख़त्म कर देना। और दूसरा था कि वो जिनको भी हेट करता था उन सबको ज़ॉम्बीज़ में बदलना चाहता था और वो बेसिकली आकिरा ही था। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है जो वहाँ पे विलेज में सारे लोग एंजॉय कर रहे थे, अचानक से सबको कुछ अजीब सा महसूस होता है और सब लोग नोटिस करते हैं कि जो भी ज़ॉम्बीज़ थे वो सब सामने से विलेज की तरफ आगे बढ़ रहे थे। आकिरा ये सब देख के बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है, लेकिन तभी आकिरा का फादर कहता है कि आकिरा मैं तुम्हारे मम्मी का ध्यान रखूंगा, तुम जाओ और जाकर अपने दोस्तों को सपोर्ट करो। और उसी तरफ हमें हिगुराशी को दिखाया जाता है जो कि ये सब देख के बहुत ज़्यादा मज़े ले रहा था। और तभी शिजुका जितने भी गांव वाले थे उन सबको एक रूम के अंदर डाल दिया, लेकिन तभी बहुत सारे ज़ॉम्बीज उसके ऊपर ही अटैक करते हैं। लेकिन तभी जो आर्म्ड गांव वाले थे वो सब आके शिजुका का जान को बचा लेते हैं। लेकिन जैसे ही वो लोग गोली मार रहे थे जो ज़ॉम्बी था वो लोग और ज़्यादा मात्रा में आ रहे थे, जिसकी वजह से उनका ये प्लान भी मुमकिन नहीं था। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है जो हिगुराशी था वो डायनामाइट फेंकता है गांव वालों के ऊपर और उसी तरफ शिजुका खड़ी रहती है और कहती कि मैं इस गांव को ऐसे डिस्ट्रॉय होते हुए नहीं देख सकती। लेकिन तभी हमें दिखाया जाता है कि केंचो एनजी को लेकर भागता है, लेकिन तभी ज़ॉम्बीज एकदम से अटैक करता है, लेकिन तभी वहां पे बीट्रिक्स आती है और वहाँ पे जितने भी ज़ॉम्बीज़ थे उन सबको एकदम स्लैश करके वहीं पे ख़त्म कर देते हैं। और उसके बाद ही जितने भी दोस्त थे वो सब फिर से उसी फेंस के पास जाके असेंबल होते हैं। शिजुका कहती है कि हमें कैसे भी करके जल्दी से गाँव वालों को यहाँ से निकालना होगा, लेकिन तभी केंचो कहता है कि लेकिन वो हम नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रिक फेंस लगा हुआ है। लेकिन तभी बिट्रिक्स कहती है कि लेकिन तुम चिंता मत करो, इसका जो वोल्टेज है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। और ये सुनते ही केंचो उस फेंस को पकड़ लेता है, लेकिन उसको बहुत ही खतरनाक वाला झटका लगता है और वो इसीलिए था क्योंकि उस लड़की ने ऑलरेडी इसका वोल्टेज को हाई कर दिया था। जो बीट्रिक्स थी वो इसको फिर से नॉर्मल करने की कोशिश करती है, लेकिन वो जाके देखती कि जो अर्थिंग था वो ऑलरेडी डैमेज था। और इसका यही मतलब है कि गांव वाले अभी ज़ॉम्बीज़ के साथ इस एरिया में फंस चुके हैं। और तभी वहाँ पे जेसीबी के ऊपर हिगुराशी आता है। हिगुराशी और उसके साथ ही ये पूरे सिचुएशन का बहुत ज़्यादा मजाक बनाते हैं और सभी को रियलाइज़ हो जाता है कि इन सब के पीछे हिगुराशी ही है। आखिर पूछता है कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो, और तभी हिगुराशी कहता है कि देखो सबको तो ज़ॉम्बी बनना ही है, तो क्यों ना उसके पहले अपना जो भी सपना है वो सबको मैं पूरा कर लूँ। और फिर वो अपना बकेट लिस्ट का बुक निकालता है जो देख के आखिर और ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। और फिर वो पढ़ता है कि तो मैंने सोसाइटी को बर्बाद तो कर दिया है, अब मेरा अगला टारगेट है मैं जिनको भी हेट करता हूँ उनको ज़ॉम्बी में बदलना है, और वो और कोई नहीं लेकिन तुम ही हो आकिरा। मैंने अपने कॉलेज डे से ही तुम लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेट किया है क्योंकि तुम लोग बहुत ज़्यादा फन कर रहे थे कॉलेज में और मैं तुम लोगों से जेलस हूँ। और ये रीज़न सुन के सब कोई बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। लेकिन तभी आकिरा कहने लगता है कि देखो ये ठीक है कि तुम एक अपने लाइफ में जितना भी गोल्स है उन सबको पूरा करना चाहते हो, लेकिन अगर तुम्हारा ये सब इच्छा किसी और का फ्रीडम, किसी और के जान के साथ खिलवाड़ कर रहा है तो वो चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं है, और तुम जो भी कर रहे हो वो मेरे समझ के पूरी तरीके से पार है। और फिर वो बताता है कि मेरा भी काफ़ी सारे सपना है, मुझे भी अपने पेरेंट्स को रीपे करना है क्योंकि उन्होंने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, तो मैं इतना जल्दी तो हार नहीं मानने वाला, मैं ज़ॉम्बी बनने के पहले ज़रूर अपने पेरेंट्स को रीपे करने वाला हूँ। शिजुका पीछे से चिल्लाती है क्योंकि आकिरा को धीरे धीरे ज़ॉम्बीज पूरी तरीके से घेर ले रहे थे। लेकिन तभी हमें आंगी को दिखाया जाता है जो कि देखती है कि उसके साथ उसका डॉग नहीं है और वो एकदम से वहां से भागने लगती है। और उसी तरफ शिजुका और बीट्रिक्स डिसाइड करते हैं कि वो लोग जाके पहले पावर प्लांट को रोकने वाले हैं ताकि ये जो पूरा फेंस है इसमें जो इलेक्ट्रिसिटी निकल रहा है वो बंद हो जाए। और उसी तरफ आकिरा डिसाइड करता है कि वो अपने पेरेंट्स के पास जाने वाला है। और उसी तरफ जैसे ही केंचो देखता है कि आंगी वहां पे नहीं है, केंचो भी आंगी के पीछे भागता है। और उसी तरफ हिगुराशी ये सब देख के बहुत ज़्यादा मजा ले रहा था और वो कहता है कि तो अभी हाइड एंड सीक का गेम चालू होगा, जितने भी विलेजर्स अपने घर के अंदर छुपे हैं उन सबको पकड़ पकड़ के बाहर निकालो, मैं अपने आंखों के सामने उनको ज़ॉम्बीज़ बनते हुए देखना चाहता हूँ। और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है। तो गाइस मिलता है अगले एपिसोड में, till then bye bye, stay safe.